हेलो एवरीवन, एक क्वेरी हमारे पास बहुत कॉमन आती है कि अगर हमारा गोल वेट लॉस है तो क्या हमें अपनी डाइट में सिर्फ egg whites ईट करने चाहिए, हमें येलो पोर्शन नहीं ईट करना चाहिए, egg yolk नहीं ईट करना चाहिए। तो इसी के लिए हम ये वीडियो बनाते हैं क्योंकि कोई भी डिसीजन लेना तो हमें पता होना चाहिए कि उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू क्या है और क्यों हमें नहीं करना और क्यों हमें करना चाहिए। तो अगर मैं होल एग की बात करूँ तो इसके अंदर जो कैलोरीज होती हैं वो 70 टू 80 कैलोरीज होती हैं। इसमें से जो आपको egg yolk से जो कैलोरीज मिल रही हैं वो 50 टू 55 होती हैं और एग से जो मिलती हैं वो 20 टू 25 कैलोरीज होती हैं। बट अगर मैं इसकी प्रोटीन की बात करूँ तो होल एग के अंदर जो प्रोटीन है वो 7 ग्राम्स प्रोटीन होता है। इसमें से जो एग वाइट से जो प्रोटीन आपको मिल रहा है वो 3.7 ग्राम्स होता है और egg yolk से वो मिलता है 2.3 ग्राम्स के around. It depend on the size of the egg. तो अगर आप सिर्फ एग वाइट ईट कर रहे हैं तो उसमें से आप समझो कि आपने जो प्रोटीन है उसमें से 40 या 50% आपने प्रोटीन निकाल दिया, आपको सिर्फ जो प्रोटीन ही मिला और उससे कुछ बी ग्रुप्स के विटामिन मिले। बट अगर आप egg yolk ईट करते हो तो egg yolk के अंदर बहुत सारे हेल्दी फैट्स आपको मिलते हैं जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी हैं, आपके ब्रेन के लिए बहुत ज़रूरी है। सेकंड, उसमें से गुड सोर्स ऑफ विटामिन्स है, फैट सॉल्युबल विटामिन्स ए डी ई की, इनका भी बहुत अच्छा प्राइमरी सोर्स है egg yolk. उसके बाद आपको मिनरल्स मिलते हैं, आयोडीन, सिलेनियम, फास्फोरस जैसे मिनरल्स भी मिलते हैं। तो आप जब भी ईट कर रहे हैं तो होल एग ही ईट करें क्योंकि नेचर ने ये कॉम्बिनेशन हमारे को दिया है। सेकंड, कुछ क्वेरीज ये भी होती है कोलेस्ट्रॉल के रिगार्डिंग, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो एक होल एग है उसके अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है वो 180 टू 185 मिलीग्राम्स के अराउंड होता है, डिपेंड्स ऑन द साइज. वो भी सिर्फ आपको egg yolk से ही मिलेगा, egg whites के अंदर कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। तो आपको ये कितने ईट करने हैं, क्या करने हैं, ये आपकी गोल के ऊपर डिपेंड करता है, अपनी डेली रिक्वायरमेंट के ऊपर। बट अगर आपका गोल वेट लॉस है तो आप अपनी कैलोरीज के अकॉर्डिंग एक होल एग ईट कर सकते हो अपनी डाइट में। Thanks for watching Lifestyle Diets.